प्यारे विद्यार्थियों, साथियों, आज हम बात करेंगे विधायक की भूमिकाएं। अर्थात पूरी दुनिया के अंतर्गत जो व्यवस्थापिकाएं हैं, उन व्यवस्थापिकाओं के सदस्यों की क्या भूमिकाएं हैं, इसके संदर्भ में हम बात करेंगे। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, वास्तविक रूप में राजनीति विज्ञान के विद्यार्थियों को तो इस बात की जानकारी होनी ही चाहिए कि विधायकों की वास्तविक रूप में क्या भूमिकाएं होती हैं। देखो, सबसे पहले मैं आपको एक महत्वपूर्ण बात बता रहा हूं कि वास्तविक रूप में जब हम पूरी दुनिया की व्यवस्थापिकाओं का अध्ययन करते हैं तो उन व्यवस्थापिकाओं के सदस्यों को अलग-अलग नाम दिया जाता है। जैसे हम संयुक्त राज्य अमेरिका की व्यवस्थापिका अर्थात कांग्रेस का अध्ययन करते हैं। कांग्रेस के दो सदन हैं, प्रतिनिधि सदन और सीनेट। तो सीनेट के सदस्यों को सीनेटर कहा जाता है। जब हम ब्रिटेन की संसद का अध्ययन करते हैं तो उसके अंतर्गत भी दो सदन हैं, कौन कौन से? लोक सदन और लॉर्ड सभा। तो लॉर्ड सभा के सदस्य को वहां पियर कहा जाता है। और जब हम भारत की संसद का अध्ययन करते हैं तो भारत की संसद में भी दो सदन है, लोकसभा, राज्यसभा। तो यहाँ लोकसभा और राज्यसभा के सदस्यों को क्या कहा जाता है? सांसद कहा जाता है। परंतु मेरे प्राणों से प्यारे विद्यार्थियों, जब हम राजनीति विज्ञान का वैज्ञानिक तरीके से अध्ययन करते हैं तो पूरी दुनिया की सभी व्यवस्थापिकाओं के सदस्यों को विधायक की संज्ञा दी जाती है, ये ध्यान रखेंगे। अब इससे कोई मतलब नहीं है कि किस देश विशेष में व्यवस्थापिका के सदस्यों को क्या नाम दिया जा रहा है। आप तो ये ध्यान रखेंगे कि जब राजनीति विज्ञान का वैज्ञानिक तरीके से अध्ययन करेंगे तो व्यवस्थापिका के सदस्यों को विधायक की संज्ञा दी जाएगी, ये बात आपको ध्यान में रखनी है। तो मेरे प्राणों से प्यारे विद्यार्थियों, सर्वप्रथम आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा। आशा करता हूं आपने सब्सक्राइब कर दिया होगा। Thank you very much. तो आज हम किसकी बात करेंगे? विधायक की भूमिकाएं। तो सर्वप्रथम ध्यान दीजिएगा, वास्तविक रूप में मैंने आपके लिए यहां नोट कर दिया है, व्यवस्थापिकाएं विधायकों के सामूहिक रूप को ही कहा जाता है। अर्थात जो विधायकों का सामूहिक रूप होता है वो ही क्या कहलाता है? व्यवस्थापिका कहलाता है। एक बात। दूसरी बात, व्यवस्थापिकाओं की भूमिका विधायक रूपी विधायक रूपी मानव तत्व द्वारा बहुत अधिक निर्धारित होती है। अर्थात वास्तविक रूप में व्यवस्थापिकाओं की क्या भूमिकाएं हैं, मैंने आपको व्यवस्थापिकाओं की भूमिकाओं के संदर्भ में बहुत अच्छे तरीके से समझा दिया है। इसके लिए मैंने चार वीडियो अपलोड कर दिए हैं व्यवस्थापिका की भूमिकाओं के संदर्भ में, आप हमारी प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। मगर आज भी इसकी बात आ रही है, क्या फिर से दोहरा रहा हूं, व्यवस्थापिकाओं की भूमिका। क्या? व्यवस्थापिकाओं की भूमिका विधायक रूपी मानव तत्व द्वारा बहुत अधिक निर्धारित होता है। अर्थात वास्तविक रूप में व्यवस्थापिकाओं की क्या भूमिकाएं होंगी, विशेषकर विधायक रूपी मानव तत्व उसका नियामक होता है, नियंत्रक होता है। अब इसी के साथ में विधायक की भूमिकाएं भी वास्तविक रूप में किसी देश विशेष की राजनीतिक संस्कृति, उसके आदर्श और मूल्यों के द्वारा निर्धारित होती है। यह बात भी आपको ध्यान में रखनी है। अगली बात, वास्तविक रूप में जब हम व्यवस्थापिका के कार्यों का अध्ययन करते हैं तो व्यवस्थापिका के कार्यों को मोटे रूप में दो भागों में बांटा जाता है। व्यवस्थापिका के कार्यों के संदर्भ में भी मैंने वीडियो अपलोड कर दी है, आप प्लेलिस्ट में देखिएगा। मगर आज भी इसकी बात क्यों आ रही है, जरूरी है, क्योंकि भाई विधायकों का सामूहिक रूप ही तो व्यवस्थापिका कहलाता है। और व्यवस्थापिका के द्वारा मुख्यतः दो कार्य किए जाते हैं, सरकारी कार्य और राजनीतिक कार्य। मैंने आपके लिए यहाँ नोट कर दिया है, ये ध्यान देंगे। व्यवस्थापिका के कार्य मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं, सरकारी कार्य, राजनीतिक कार्य। देखो समझना है क्योंकि हमें विधायक की भूमिका समझनी है। अब सरकारी कार्य वास्तविक रूप में व्यवस्थापिका के अंदर सामूहिक रूप में विधायकों के द्वारा सरकारी कार्य किए जाते हैं। अर्थात व्यवस्थापिका के अंदर विधायकों के द्वारा जो सामूहिक कार्य किए जाते हैं वो सरकारी कार्य कहलाते हैं। सरकारी कार्य कौन से? जैसे नियम निर्माण, नियम प्रयुक्ति, नियम अधिनिर्णय। इसके लिए मैंने आमन पावेल का संरचनात्मक प्रक्रियात्मक मॉडल अपलोड कर दिया है, प्लेलिस्ट में देखिएगा, ठीक है। अब दूसरा क्या है, देखो पहला तो सरकारी कार्य करेगी व्यवस्थापिका, दूसरा क्या है राजनीतिक कार्य। राजनीतिक कार्य इसका मतलब क्या है कि व्यवस्थापिका से बाहर, संसद के अंदर नहीं, व्यवस्थापिका के अंदर नहीं, व्यवस्थापिका से बाहर व्यक्तिगत रूप में, क्या व्यक्तिगत रूप में एक विधायक के द्वारा जो कार्य किए जाते हैं व्यक्तिगत रूप में, एक विधायक के द्वारा जो कार्य किए जाते हैं वो राजनीतिक कार्य कहलाते हैं। राजनीतिक कार्य कौन से हैं? जैसे हित स्वरूपीकरण है, हित समूहीकरण है, राजनीतिक संचार या संप्रेषण है। तो ये कार्य व्यक्तिगत रूप में विधायकों के द्वारा किए जाते हैं। तो मेरे प्राणों से प्यारे विद्यार्थियों, इस बात को बहुत गंभीरता से समझना है, क्योंकि यदि ये बात आप समझ जाते हैं तो मैं दावे के साथ कह रहा हूँ, व्यवस्थापिका के बारे में कोई बात शेष बचेगी ही नहीं जिसको आप नहीं समझे। क्योंकि व्यवस्थापिका है क्या भाई? भाई विधायकों का सामूहिक रूप ही तो व्यवस्थापिका है। और हम किसकी बात करें यार, विधायक की क्या भूमिकाएं। अब इससे कोई मतलब नहीं है कि भारत के विधायक की बात हो रही है अमेरिका की, पूरी दुनिया के अंतर्गत वास्तविक रूप में व्यवस्थापिका के जो सदस्य होते हैं उनके द्वारा क्या कार्य किए जाते हैं, उनकी क्या भूमिकाएं होती हैं, उनके क्या रोल होते हैं। अब यहाँ मैंने मेरे प्यारे विद्यार्थियों के लिए विशेष कर ये डायग्राम इस रूप में बनाया है, विधायकों की भूमिका से संबंधित कोई भी भूमिका शेष ना रहे, इसलिए मैंने आपके लिए यहाँ 10 बिंदु तैयार किए जो कि एक चित्र के माध्यम से समझाऊंगा। चलिए सबसे पहले बात लेंगे हम एक निर्वाचक के रूप में विधायक की क्या भूमिका होती है। देखो, आप चाहे वो अमेरिका की बात हो, भारत की बात हो, ब्रिटेन की बात हो, सब जगह हैं विधायक की ये भूमिकाएं होती हैं, ये कार्य करते हैं विधायक। नंबर एक, निर्वाचक के रूप में। इसका मतलब क्या है? देखो, जो ये विधायक होता है वास्तविक रूप में भाई जनता का प्रतिनिधि तो होता है। अब ऐसी स्थिति में जिन मतदाताओं ने विधायक को चुन करके भेजा है तो उनके लिए क्या कार्य करेगा ये, उनके लिए इसकी क्या भूमिकाएं होंगी, ये होता है निर्वाचक संबंधी भूमिका कहलाता है। क्या कहलाता है? निर्वाचक संबंधी भूमिका। तो निर्वाचक संबंधी भूमिका तीन होंगी विधायक की। नंबर एक, न्यासी, ट्रस्टी, न्यासी के रूप में विधायक की भूमिका। इसका मतलब क्या है कि वास्तविक रूप में विधायक जनता के हितों की न्यासता करता है, अर्थात वास्तविक रूप में जनता के हितों का पूर्ण रूप में एक अमानत के रूप में ध्यान रखता है, क्योंकि जनता इसकी अमानत है। किसकी? विधायक की। तो इस रूप में यह उनकी सुरक्षा, रक्षा, संरक्षण करता है। कौन? विधायक। और एक सच्चे विधायक को वास्तविक रूप में एक न्यासी का कार्य करना ही चाहिए। दूसरा, प्रतिनिधि। ये बात सत्य है कि विधायक जनता का प्रतिनिधि होता है, तो भाई जनता का प्रतिनिधि होता है तो उनके हितों का पोषक होगा या नहीं?
उनके हितों की रक्षा करेगा या नहीं? यस, उनके हितों की रक्षा करेगा, क्योंकि उनका प्रतिनिधि है। जनता ने विधायक को चुन करके भेजा है कि आप जाइए, हमारे हितों की रक्षा कीजिएगा, हमारे लिए अच्छे से अच्छे कानून बनवाइएगा। अच्छा, तीसरा क्या है? राजनयिक। राजनयिक का मतलब क्या है? इसको आप राजनीतिक भी कह सकते हैं। अब एक निर्वाचक के रूप में वास्तविक रूप में विधायक के द्वारा ये तीसरी भूमिका भी निभाई जाएगी, अर्थात वास्तविक रूप में मतदाताओं के लिए क्या करेगा, तो एक राजनयिक के रूप में भी भूमिका निभाएगा। कैसे? क्योंकि वास्तविक रूप में जनता का प्रतिनिधि है, जनता का प्रतिनिधि है तो वास्तविक रूप में विधायक राजनीतिक नेता के रूप में जनता के हितों का संरक्षण करेगा। इसलिए आप कह सकते हैं कि वास्तविक रूप में एक निर्वाचक के रूप में इसकी तीन भूमिकाएं होती हैं, न्यासी, प्रतिनिधि और राजनयिक। ठीक है, आशा करता हूं समझ गए होंगे। दूसरी बात, हित समूह और दबाव समूह, नोट कीजिएगा, हित समूह और दबाव समूह के लिए इसकी क्या भूमिकाएं होती हैं। देखिएगा, वास्तविक रूप में जो विधायक होते हैं भाई, हित समूह और दबाव समूह से इनका संपर्क होता है, क्योंकि जब तक हित समूह और दबाव समूह का इन्हें साथ नहीं मिलेगा तब तक चुनाव में जीतना थोड़ा मुश्किल होता है। कुछ अपवाद हैं, ऐसी कोई बात नहीं है कि सभी उम्मीदवार बिना हित समूह और दबाव समूह का सहारा लिए जीत ही नहीं सकते, नहीं, जीत सकते हैं, लेकिन ऐसे बहुत ही कम व्यक्ति होते हैं जो कि वास्तविक रूप में आकर्षक व्यक्तित्व के होते हैं, किसी न किसी रूप में हित समूह और दबाव समूह से अलग रहते हुए वो चुनाव जीते, पर केवल अपवाद है। वास्तविक रूप में हित समूह और दबाव समूह की सहायता लेते हुए ये वास्तविक रूप में चुनाव जीतते हैं, इसलिए दबाव समूह हित समूह के द्वारा वास्तविक रूप में इन विधायकों को, मतलब पहले तो उम्मीदवार होते हैं, इनको चंदा दिया जाता है, आर्थिक सहायता दी जाती है, इसलिए वास्तविक रूप में जो विधायक होते हैं वो हित समूह और दबाव समूह के द्वारा जो मांगे रखी जाती हैं उन मांगों को वास्तविक रूप में इस रूप में व्यवस्थापिका में प्रस्तुत करते हैं, जिससे कि उन मांगों को व्यवस्थापिका के द्वारा स्वीकार कर लिया जाए। और जैसे व्यवस्थापिका के द्वारा से स्वीकार किया जाएगा, कानून या नीति का रूप दिया जाएगा, तो वास्तविक रूप में हित समूह और दबाव समूह खुल करके इनके पक्ष में हो जाते हैं। इसलिए वास्तविक रूप में विधायक हित समूह के संदर्भ में वास्तविक रूप में इनकी मांगों के लिए यह विशेषकर सुसाध्य कर्ता के रूप में भूमिका निभाते हैं, अर्थात इनकी मांगों को इस रूप में या साध्य के रूप में प्रस्तुत किया जाता है जिससे कि इनकी मांगों को व्यवस्थापिका स्वीकार करे। इसलिए विधायक सुसाध्यकर्ता के रूप में भूमिका निभाता है। दूसरा, अवरोधक के रूप में भी भूमिका निभाता है विधायक। अवरोधक का मतलब देखो, कभी-कभी हित समूह और दबाव समूह, देखो हित समूह और दबाव समूह क्या है, इसके लिए मैंने अलग से वीडियो अपलोड कर दी है, आप हमारी प्ले लिस्ट में देख सकते हैं। मेरे प्यारे विद्यार्थी, मैं एक ही बात छोड़ूंगा नहीं, प्रत्येक बात गहरी से गहरी बात समझाने का प्रयास करूंगा, तो ध्यान दीजिएगा। अवरोधक के रूप में विधायक की क्या भूमिका होती है? भाई अवरोधक के रूप में यह भूमिका होगी कि कभी-कभी हित समूह और दबाव समूह वास्तविक रूप में कुछ अनुचित मांगे भी उठाते हैं। वास्तव में ये विधायकों के सामने अनुचित मांगे रखते हैं। ऐसी स्थिति में विधायक के द्वारा, विधायकों के द्वारा हित समूह और दबाव समूह की अनुचित मांगों को ठुकराया जाता है, उनका विरोध भी किया जाता है, उनका अवरोध भी किया जाता है। इसलिए विधायक एक अवरोधक की भूमिका भी निभाता है। ठीक है, ये थोड़ी ना है कि हित समूह और दबाव समूह की सारी बातें स्वीकार कर ली जाएंगी, जो भी मांगे उचित अनुचित सब स्वीकार कर लिया जाएगा, सबको कानून का रूप दे दिया जाएगा, नहीं, ऐसा नहीं हो सकता है। इसलिए विधायक अवरोधक की भूमिका निभाता है। तीसरा, तटस्थ की भूमिका भी निभाता है विधायक। तटस्थ मीन्स कभी-कभी हित समूह और दबाव समूह के जो हित होते हैं, जो मांगे होती हैं, वो इतनी उलझ जाती हैं कि विधायक वास्तविक रूप में उनके पचड़े में पड़ना नहीं चाहता है। अर्थात वास्तविक रूप में विधायक साफ सुथरे रूप में ऐसे मुद्दों से अलग रहने का प्रयास करता है जिससे कि उसकी छवि के ऊपर कोई आंच ना आए। इसलिए ऐसी स्थिति में विधायक एक तटस्थ बन जाता है, अर्थात वास्तविक रूप में उनमें जो आपसी टकराहट हो रही है उस टकराहट से ये दूर होने का प्रयास करता है। ठीक है, तो ये होगा हित समूह के रूप में इसकी भूमिकाएं विधायक की। तीसरा, जनसेवक के रूप में विधायक की भूमिका, ध्यान दीजिएगा। वास्तविक रूप में सभी देशों में जो विधायक होते हैं, मतलब व्यवस्थापिका के सदस्य विधायक होते हैं, वह किसी न किसी रूप में जनसेवक की भूमिकाएं भी निभाते हैं। ये बात सत्य है कि विधायक जनसेवक की भूमिकाएं वास्तविक रूप में केवल दिखावे के रूप में करते हैं, वास्तविक रूप में नहीं करते हैं। जनता से जो वादे किए जाते हैं वो वादे भी उस अनुरूप पूरे नहीं किए जाते, परंतु फिर भी चाहे औपचारिकता ही क्यों ना हो, किसी न किसी रूप में विधायक, विधायक जनसेवक की भूमिका भी निभाते, मतलब जनता की सेवा भी इनके द्वारा की जाती है। जन कल्याण के लिए नीतियां बनवाने का प्रयास भी इनके द्वारा किया जाता है और चुनाव में इनके द्वारा जो वादे किए जाते हैं उन वादों को पूरा करवाने का प्रयास किया जाता है। इसलिए जनसेवक के रूप में विधायक की भूमिका क्या होगी? जनहित साधक, जनहित रक्षक और जनहित प्रवक्ता। मतलब जनता के हितों के ये साधक होंगे, रक्षक होंगे और प्रवक्ता के रूप में भी ये भूमिका निभाएंगे। यह अपने आप में स्पष्ट है, ज्यादा व्याख्या करने की कोई आवश्यकता नहीं है। आगे कार्यपालिका के रूप में विधायकों की क्या भूमिका होती है? देखो, ये बात तो सत्य है कि अगर आप संसदात्मक शासन प्रणाली का अध्ययन करते हैं तो भाई कार्यपालिकाएं आती कहां से हैं? व्यवस्थापिका में से तो आती है। पहले तो विधायक के रूप में तो चुने जाते हैं, उसके बाद जिस दल को बहुमत मिलता है भाई उसकी सरकार बनती है। तो वास्तव में विधायक कार्यपालिका के रूप में भी भूमिका अदा करते हैं। क्या क्या? कार्यपालिका प्रवक्ता, अर्थात वास्तविक रूप में जो विधायक होते हैं वो कार्यपालिका के प्रवक्ता के रूप में भूमिका निभाते हैं। वास्तविक रूप में इनके द्वारा जो विशेषकर मंत्रिमंडल होता है उस मंत्रिमंडल का समर्थन करते हुए किसी न किसी रूप में संसद के अंतर्गत व्यवस्थापिका के अंतर्गत भाषण दिए जाते हैं। इसी के साथ में अभिकरणी प्रवक्ता, अर्थात एक प्रकार से इसको हम कह सकते हैं एजेंसी, अभिकरणी प्रवक्ता के रूप में भी इनके द्वारा भूमिका अदा की जाती है। इसी के साथ में वास्तविक रूप में ये कार्यपालिका के प्रहरी, डॉग वॉच प्रहरी के रूप में भी कार्य करते हैं। वास्तविक रूप में इनके द्वारा प्रयास किया जाता है कि भाई कैसे भी हो कार्यपालिका के ऊपर कोई आंच ना आए। क्यों? क्योंकि यदि मान लीजिएगा कार्यपालिका के ऊपर कोई आंच आती है या मंत्रिमंडल के ऊपर कोई आंच आती है और मंत्रिमंडल के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव पारित हो जाता है तो निश्चित है मंत्रिमंडल को त्यागपत्र देना पड़ता है और उनको त्यागपत्र देना पड़ेगा। तो वास्तविक रूप में संसदात्मक शासन प्रणाली के अंतर्गत फिर क्या होगा? वास्तविक रूप में दोबारा से चुनाव कराए जाएंगे। तो कोई भी विधायक ये नहीं चाहेगा। इसलिए विधायकों के द्वारा वास्तविक रूप में कार्यपालिका प्रवक्ता, अभिकरणी प्रवक्ता और एक प्रहरी के रूप में भी भूमिका निभाई जाती है। ये हो गई इसकी चार भूमिकाएं। पहला निर्वाचक, दूसरा हित समूह, तीसरा जनसेवक, चौथा कार्यपालिका के रूप में विधायक की भूमिका। अब आइए इधर भाई, इसके बाद में अब ध्यान दें यहां। अब हम ये जो पारिवारिक लाभ है और व्यक्तिगत लाभ है इसकी बात करते हैं। अब एक विधायक केवल ये काम ही नहीं करता है, केवल इसकी ये भूमिका ही नहीं होती, नहीं, इसके साथ में विधायक पारिवारिक लाभ के रूप में भी भूमिका अदा करता है। कैसे भाई? विकासशील देशों में ही नहीं बल्कि विकसित देशों में भी विधायक पारिवारिक लाभ और व्यक्तिगत लाभ के लिए कार्य करता है। पारिवारिक लाभ और व्यक्तिगत लाभ के रूप में भूमिका अदा करता है। कैसे? देखिएगा, पारिवारिक लाभ में क्या करेगा ये विधायक? नौकरी दिलाना। वास्तविक रूप में विधायक अपने सगे संबंधियों को, अपने परिवार से संबंधित व्यक्तियों को विशेषकर इसके द्वारा ये प्रयास किया जाता है विधायक के द्वारा कि उन सबको किसी न किसी रूप में सरकारी सेवा में भर्ती किया जाए। विशेष प्रयास रहता है। मैं बार बार कह रहा हूँ, यह कार्य केवल विकासशील देशों में नहीं बल्कि विकसित देशों में भी विधायकों के द्वारा ये भूमिका निभाई जाती है। आपको नोट करना है कि विकासशील देशों के बारे में नहीं हो सकता है ये कह दें हम कि विकासशील देशों में ही ये भूमिका निभाई जाती है, विकसित देशों में नहीं। नहीं, विकसित देशों में ऐसा होता है। अच्छा, दूसरा क्या है? गलत प्रश्रय। वास्तविक रूप में जो ये विधायक होते हैं अपने पारिवारिक लाभ के लिए किसी न किसी रूप में गलत लोगों को भी प्रश्रय दिया जाता है, उनका संरक्षण करवाने का प्रयास किया जाता है। ये बात स्पष्ट हो जाती है कि इस व्यक्ति के द्वारा ये अपराध किया गया, परंतु यदि वास्तविक रूप में उसके परिवार का सदस्य है तो किसी न किसी रूप में उसके संरक्षण के रूप में भूमिका निभाई जाती है। मैं हमारे भारत का उदाहरण देता हूं कि यहाँ पर जब वास्तविक रूप में किसी विधायक या किसी मंत्री के पुत्र के द्वारा कोई गलत कार्य कर दिया जाता है तो ऐसी स्थिति में तुरंत ही फोन उठा करके कह दिया जाता है कहाँ पुलिस डिपार्टमेंट से कि हमारा बच्चा है, थोड़ा देखिएगा। और एक तरफ एक जनसाधारण का बच्चा होता है तो थोड़ा सा अंतर तो होता ही होता है। इसके बारे में मुझे ज़्यादा कहने की कोई आवश्यकता नहीं है। आप देखिएगा, पारिवारिक लाभ के रूप में भूमिका निभाता है। इधर आइए, व्यक्तिगत लाभ के लिए भी ये भूमिका अदा करता है। कैसे? रिश्वत और भ्रष्टाचार। आप मुझे बताइए, क्या विधायक रिश्वत लेकर के कार्य नहीं करते हैं? क्या विधायकों के द्वारा किसी रूप में भ्रष्टाचार नहीं किया जाता है? किया जाता है। इसकी भी मुझे ज़्यादा व्याख्या करने की आवश्यकता नहीं है। मेरे प्यारे विद्यार्थी, इतना तो आप जानते ही होंगे कि भारत के अंतर्गत भी वास्तविक रूप में समय-समय पर विधायकों को रिश्वत लेते हुए, भ्रष्टाचार करते हुए पकड़ा गया है। इसमें मुझे उदाहरण देने की कोई आवश्यकता नहीं है। आप तो सिर्फ ये ध्यान रखेंगे कि विधायक व्यक्तिगत लाभ के रूप में भी भूमिका अदा करते हैं और ये भूमिका केवल विकासशील देशों में नहीं बल्कि विकसित देशों में भी निभाई जाती है। मतलब विकसित देशों में भी विधायक पारिवारिक लाभ के रूप में भूमिका अदा करते हैं। तो कितने हो गए? चार भूमिकाएं हो गई और पांच और छह, छह भूमिकाएं हो गई। मैं दस बिंदु बना रहा हूं आपके लिए। अब चलिए इधर आइए। अब यहाँ सातवां जो भूमिका होगी वो होगा राजनीतिक दल, पॉलिटिकल पार्टी। राजनीतिक दल के रूप में विधायक की क्या भूमिका होगी, मतलब पॉलिटिकल पार्टी के लिए विधायक क्या कुछ करता है। अब ध्यान दें, चूंकि ये बात तो सत्य है कि जब तक विधायक राजनीतिक दल से नहीं जुड़ता है, तब तक वास्तविक रूप में चुनाव में जीतना बड़ा मुश्किल होता है और उसका प्रभाव भी इतना प्रभावशाली नहीं होता है। मतलब है वास्तविक रूप में सत्ता में इतना ज्यादा प्रभावशाली नहीं हो सकता है, परंतु फिर भी विकासशील देशों में बहुत ऐसे विधायक हैं, बने हैं जो कि किसी भी राजनीतिक दल से जुड़े हुए नहीं है, परंतु वास्तविक रूप में आज धीरे-धीरे इसमें परिवर्तन होता जा रहा है। किसी न किसी रूप में जो विधायक होते हैं किसी न किसी राजनीतिक दल से जुड़े हुए रहते हैं। राजनीतिक दलों से बाहर या स्वतंत्र रूप में बहुत कम विधायक होते हैं। कारण क्योंकि वास्तविक रूप में उनके पास फिर इतना प्रभाव नहीं होता है, इसलिए वो किसी न किसी रूप में किसी न किसी राजनीतिक दल से जुड़ जाते हैं। तो एक राजनीतिक दल के लिए विधायक की क्या भूमिका होती है, नोट कीजिएगा। नंबर एक, दल समर्थक, मतलब विधायक वास्तविक रूप में जिस दल का सदस्य होता है उस दल के कार्यकर्ता के रूप में या समर्थक के रूप में भूमिका अदा करता है। दूसरा, दल के प्रवर्तक के रूप में भी विधायक भूमिका अदा करता है। तीसरा, वास्तविक रूप में कभी-कभी जो विधायक होते हैं वह किसी भी राजनीतिक दल से जुड़े हुए नहीं होते हैं, किसी भी राजनीतिक दल की सदस्यता उनके पास नहीं होती है और वास्तविक रूप में स्वतंत्र रूप में चुनाव लड़ते हैं और चुनाव में विजयी भी होते हैं। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि विधायक वास्तविक रूप में एक स्वतंत्र परिवर्तक के रूप में भूमिका अदा करते हैं, अर्थात राजनीतिक दलों से अलग रहते हुए भी अपनी भूमिका अदा करते हैं, ये किसी भी दल से जुड़े हुए नहीं होते हैं। इसी के साथ में जो विधायक होते हैं वो तटस्थ के रूप में भूमिका अदा करते हैं। तटस्थ का मतलब ये होता है कि वास्तविक रूप में कुछ विधायक ऐसे होते हैं जो कि राजनीतिक दल दल से अलग रहते हुए तटस्थ रूप में वास्तविक रूप में राजनीति में सक्रिय रहते हैं। इसलिए राजनीतिक दल के रूप में इसकी चार भूमिका होती है, नोट कीजिएगा। पहला है दल समर्थक, दूसरा है दल प्रवर्तक, और तीसरा है स्वतंत्र, और चौथा है तटस्थ के रूप में भूमिका। ठीक है, तो राजनीतिक दल के रूप में विधायक की चार भूमिका होगी। मेरे प्यारे विद्यार्थियों समझना है। अगला देखिएगा, अब इसके बाद में राष्ट्र का प्रतिनिधि, क्या जो विधायक होता है वह वास्तविक रूप में राष्ट्र का प्रतिनिधि के रूप में भूमिका निभाता है। कैसे? देखो ये बात तो सत्य है कि एक विधायक सबसे पहले तो अपने क्षेत्र विशेष का, जिस निर्वाचन क्षेत्र से वह चुनाव जीत करके आ रहा है उसका प्रतिनिधि होता है, सत्य बात। लेकिन चुनाव जीतने के बाद में फिर वह उस क्षेत्र का ही प्रतिनिधि नहीं होगा, बल्कि पूरे राष्ट्र का प्रतिनिधि होगा। तो ऐसी स्थिति में विधायक राष्ट्र का प्रतिनिधि के रूप में भी अपनी भूमिकाएँ निभाता है। राष्ट्र के प्रतिनिधि के रूप में इसकी चार भूमिकाएँ होंगी, नोट कीजिएगा। नंबर एक, राष्ट्रीय दृष्टिकोण, दूसरा राष्ट्रीय प्रवक्ता, तीसरा राष्ट्रीय हित रक्षक और चौथा राष्ट्रीय प्रतिनिधि। अर्थात वास्तविक रूप में जब यह चुनाव जीत जाता है एक उम्मीदवार के रूप में और उसके बाद में जब विधायक बन जाता है, तो ऐसी स्थिति में वह अपने क्षेत्र विशेष की समस्याओं को तो ध्यान में रखेगा, लेकिन जब वास्तविक रूप में यह व्यवस्थापिका का सदस्य बन जाता है, संसद के अंतर्गत मौजूद होता है और वहां जब विचार विमर्श होता है, ऐसी स्थिति में वास्तविक रूप में यह एक राष्ट्र के प्रतिनिधि के रूप में कार्य करता है। अर्थात उसका जो नजरिया होता है वह वास्तविक रूप में एक राष्ट्र के प्रतिनिधि का होता है और वास्तव में राष्ट्र के प्रतिनिधि का नजरिया होना भी चाहिए। राष्ट्र के प्रतिनिधि का नजरिया ही, दृष्टिकोण ही एक आदर्श भूमिका है। मैं यहाँ विशेष आग्रह निवेदन करता हूं सभी विधायकों से कि वास्तविक रूप में अपने क्षेत्र विशेष से निर्वाचित होने के बाद में सभी विधायकों को राष्ट्र के प्रतिनिधि के रूप में ही कार्य करना चाहिए। क्षेत्र विशेष की बातों को उस समय केवल समस्याओं के रूप में सामने लाया जाए, मगर जातिगत दृष्टिकोण, भाषाई दृष्टिकोण, क्षेत्रीयता के दृष्टिकोण को सामने ना रखते हुए वास्तव में एक राष्ट्र के प्रतिनिधि के रूप में अपनी भूमिका निभाएं। एक राष्ट्र के प्रतिनिधि के रूप में विधायक अपनी भूमिका निभा रहे हैं तो मैं इसे एक आदर्श भूमिका कहूंगा और ये भूमिका इन्हें जी जान से, दिल से, हृदय से निभानी चाहिए। चलिए आगे आता है प्रादेशिक राजदूत। अब देखो, यह राजदूत का मतलब ये नहीं है कि भाई ये हम भारत से अमेरिका भेजे जा रहे हैं कि ठीक है आप राजदूत के रूप में जाइए। नहीं नहीं नहीं, देखो प्रादेशिक राजदूत, इसका मतलब ये है कि जो विधायक होते हैं वो जिस क्षेत्र से जीत करके आते हैं, जिस क्षेत्र से जीत करके आते हैं उस क्षेत्र के प्रतिनिधि के रूप में अपनी भूमिकाएं निभाते हैं। और जब उस क्षेत्र में, जिस क्षेत्र चुनाव जीत करके आया उस क्षेत्र में कोई सम्मेलन होता है, कोई सभा होती है, कोई समूह होता है या किसी भी संस्था विशेष में कोई कार्यक्रम होता है, तो ऐसी स्थिति में जो विधायक होता है वह वास्तविक रूप में एक राजदूत के रूप में, एक प्रतिनिधि के रूप में वहां मौजूद होता है। क्या कह रहा हूं मैं? एक राजदूत के रूप में, एक प्रतिनिधि के रूप में वहां मौजूद होता है जिस क्षेत्र से चुनाव जीत करके आया है। इसलिए प्रादेशिक राजदूत के रूप में भी विधायक की भूमिकाएं होती हैं। और अंतिम है व्यवस्थापिका के रूप में विधायक की भूमिका। यह बात तो सत्य है कि विधायकों का विधायकों का सामूहिक रूप ही तो व्यवस्थापिका कहलाती है। ठीक है भाई, तो विशेषकर जो विधायक की भूमिका होगी वो यही तो होगी। क्या भाई, ये नीतियां बनाएगा, कानून बनाएगा, सार्वजनिक जीवन के लिए निर्णय लेगा, क्योंकि जनता ने इनको इसीलिए तो चुन करके भेजा है कि आप हमारे लिए अच्छी नीतियां बनाइए। तो वास्तव में तो विधायक की जो ये व्यवस्थापिका से संबंधित भूमिका है वो महत्वपूर्ण है, ये बात आपको ध्यान में रखनी है। इसलिए अब व्यवस्थापिका की भूमिका के रूप में एक विधायक की क्या भूमिका होगी, ध्यान दीजिएगा, जन नेता के रूप में इसकी भूमिका होगी। क्यों? क्योंकि वास्तविक रूप में यह जनता का प्रतिनिधि होता है, जनता ने इन्हें चुन करके भेजा है। ऐसी स्थिति में जनता का एक राजनीतिक नेता होता है और नेता होने के नाते यह वास्तविक रूप में जनता के हितों का विशेष ध्यान रखता है। अगला कर्मकांडी, वास्तविक रूप में जो विधायक होते हैं वह संसद के अंतर्गत एक विधायक दूसरे विधायक के द्वारा किसी भी रूप में जो घोटाले किए गए उन घोटालों का भी खुलासा करते हैं। बताइए मुझे होता है या नहीं? आप हमारे भारत के अंतर्गत देख सकते हैं समय समय पर ऐसे कितने ही घोटाले उजागर किए गए हैं, उनके नाम दोहराने की मुझे कोई आवश्यकता नहीं है। आए दिन आए दिन घोटाले उजागर होते हैं। ठीक है, मैं ये कह सकता हूँ संयुक्त राज्य अमेरिका के अंतर्गत जो वाटरगेट कांड हुआ था, हमारे भारत के अंतर्गत तो वाटर कांड, क्या वाटरगेट कांड से भी, क्या बोल रहा हूं मैं, वाटरगेट कांड से भी ज्यादा संगीन कांड यहाँ होते रहते हैं और संसद में उजागर होते रहते हैं। तो ये भूमिका भी वास्तविक रूप में विधायकों के द्वारा अदा की जाती है, कर्मकांडी। अगला है आविष्कारक। वास्तविक रूप में विधायक जनता के हितों की रक्षा के लिए, इसी के साथ में वास्तविक रूप में विशेषकर सार्वजनिक हितों की पूर्ति के लिए इस रूप में नए नए आविष्कार करने का प्रयास करते हैं, जिससे कि वास्तविक रूप में जन कल्याण हो सके। अर्थात नई नई नीतियां बनाने के लिए किसी न किसी रूप में ये नए नए आविष्कार, नए नए शोध करते हैं, जिससे कि वास्तविक रूप में जन कल्याण के लिए अच्छी से अच्छी श्रेष्ठ उचित मांगे पूर्ण करने के लिए अच्छे कानून बना सकें। ठीक है, अगला है दलाल। देखो अब विधायक वास्तविक रूप में दलाल की भूमिका भी निभाते हैं। कैसे भाई? वास्तविक रूप में विभिन्न राजनीतिक दलों के बीच में दलाल की भूमिका भी निभाते हैं। ये अपने आप को मंत्री बनवाने के लिए राजनीतिक दलों से मुंह मांगी रकम लेते हैं, धन लेते हैं, और उसके बाद में वास्तविक रूप में एक दल को छोड़ करके दूसरे दल में चले जाते हैं। उन्नीस सौ सड़सठ के चौथे आम चुनाव के बाद में हमारे भारत में तो स्थिति ये होगी कि वास्तविक रूप में आए दिन ये विधायक कभी किसी दल में जाते हैं, कभी किसी दल में जाते हैं। इनको दल बदलू की संज्ञा दी गई, यहाँ तक नाम दिया गया इनको कि आया राम गया राम। हरियाणा में तो एक विधायक ऐसे थे जिन्होंने वास्तविक रूप में 24 घंटे के अंतर्गत पाँच राजनीतिक दल बदले थे, नया कीर्तिमान स्थापित किया था उन्होंने। क्या कह रहा हूं मैं, नया कीर्तिमान स्थापित किया था। तो वास्तविक रूप में जो विधायक होते हैं वो दलाल की भूमिका भी निभाते हैं, इसी के साथ में विधायक अवसरवादी की भूमिका भी निभाते हैं। वास्तविक रूप में ये विधायक इतने अवसरवादी होते हैं कि मंत्री बनने के लिए, क्या कह रहा हूं मैं, मंत्री बनने के लिए ये किसी हद तक पहुंच सकते हैं और वास्तविक रूप में अपने व्यक्तिगत स्वार्थ की पूर्ति करने के लिए किसी भी हद तक पहुंच सकते हैं। तो एक अवसरवादी के रूप में भी विधायक की भूमिकाएं होती हैं। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, ये विधायक की भूमिकाएं होगी। आप इसके आधार पर पूरी दुनिया के अंतर्गत जो व्यवस्थापिका के सदस्य होते हैं उन व्यवस्थापिका के सदस्यों की भूमिकाओं का ठीक से विश्लेषण कर सकते हैं और इनमें से कोई भी एक बिंदु लेकर के आप वास्तविक रूप में पूरी दुनिया की जितनी भी व्यवस्थापिकाएं उन सभी व्यवस्थापिकाओं की आपस में तुलना कर करके निष्कर्ष निकाल सकते हैं, विश्लेषण कर सकते हैं। और जैसे आप विश्लेषण करेंगे तो सामान्यीकरण बनेगा, सामान्यीकरण बनेगा तो आप वास्तविक रूप में एक सिद्धांत का निर्माण कर सकते हैं। और राजनीति विज्ञान का मूल उद्देश्य यही तो है, सामान्य सिद्धांत का निर्माण करना, जिससे कि हम राजनीति के बारे में भविष्यवाणी कर सकें। ठीक है, अब इस बात को हम ज्यादा आगे नहीं बढ़ा रहे, यहीं तक रोकिएगा। आप चलिए, अब देखो, ये तो मैंने इसका एक पार्ट समझा दिया है। इसके बाद में मैं दूसरी बात यहाँ शुरू करूं उससे पहले यहाँ अंत में मैं कुछ कहना चाह रहा हूं। देखो, वास्तव में वर्तमान समय में विधायकों के द्वारा सरकारी कार्य बहुत कम किए जा रहे हैं, जबकि विधायकों के द्वारा राजनीतिक कार्य ज्यादा किए जा रहे हैं। अर्थात आज वास्तविक रूप में विधायकों के द्वारा जो राजनीतिक कार्य किए जा रहे हैं उनकी संख्या बढ़ रही है, सरकारी कार्यों की संख्या कम होती जा रही है। इसी आधार पर कहा जाता है कि व्यवस्थापिकाओं का पतन होता जा रहा है, परंतु इसमें इतनी सच्चाई नहीं है। इसके लिए हम अलग से वीडियो अपलोड करेंगे कि व्यवस्थापिकाओं का पतन क्यों होता जा रहा है, अर्थात कार्यपालिकाएं शक्तिशाली क्यों होती जा रही हैं और व्यवस्थापिकाएं कमजोर क्यों होती जा रही हैं। चलिए, अब हम विधायकों की भूमिकाओं के संदर्भ में यहाँ दूसरी बात और समझा रहे हैं। इसमें हम क्या बात ले रहे हैं, हम इसमें ये बात ले रहे हैं कि वास्तव में जो विधायक होते हैं, समझेगा, विधायक होते हैं वो समय के साथ विधायक की भूमिका की प्रकृति बदलती रहती है। अर्थात एक विधायक कितने समय तक व्यवस्थापिका का सदस्य रहता है, कितने समय तक वो विधायक रहता है, इस समय के आधार पर भी विधायक की भूमिका बदलती रहती है भाई। चाहे विकासशील देश हो, चाहे विकसित देश हो, चाहे भारत हो, चाहे अमेरिका हो, चाहे ब्रिटेन हो, चाहे जापान हो, चाहे स्विट्जरलैंड हो, किसी भी देश की बात आए, समय के हिसाब से इनकी भूमिका बदलती है। इसको विशेषकर ला पालोम्बारा ने अपने चित्रण के आधार पर इस रूप में स्पष्ट किया है जिससे कि आप इसे ठीक से समझ सके। तो ध्यान दीजिएगा, बहुत सामान्य बात है। समय के साथ विधायक की भूमिका की प्रकृति बदलती रहती है। जितना ज्यादा समय होगा उसके हिसाब से उसकी भूमिका बदलेगी, निश्चित है। आप इसमें किसी को भी ले सकते हैं, हम तो यहाँ केवल एक एग्जाम्पल लेंगे, ध्यान दें। फिर एक विद्वान है ला पालोम्बारा ने निर्वाचकों, ध्यान दें क्या, निर्वाचकों, ये, ये वाला जो पहले वाला मैंने पार्ट लिया निर्वाचक के रूप में इसकी क्या भूमिकाएं होती है, इसको हम इसके लिए समझा रहे हैं। अर्थात ला पालोम्बारा निर्वाचकों की भूमिका के रूप में उदाहरण दे रहे हैं कि जैसे जैसे विधायक का समय बढ़ता है वैसे वैसे उसकी भूमिका बदलती रहती है। तो ध्यान दें, ला पालोम्बारा ने निर्वाचकों के संबंध में, क्या, निर्वाचकों के संबंध, निर्वाचकों मतलब जो मतदाता होते हैं, निर्वाचकों के संबंध में विधायकों की भूमिका को इस प्रकार समझाया है। अर्थात जैसे जैसे समय ज्यादा होता है वैसे वैसे विधायक की जो भूमिका है वो बदलती है। अब कैसे, देखो ये तो अनुपात ले रहे हैं, अनुपात था, इधर हमने समय दिखाया है कि जैसे जैसे समय बढ़ता है वैसे वैसे विधायक की जो भूमिका वो बदलती रहती है। इधर हमने न्यासी, राजनयिक और प्रतिनिधि, तो इधर ये निर्वाचक के रूप में तीन ही तो भूमिका ली थी हमने, न्यासी, प्रतिनिधि और राजनयिक, ठीक है। तो ये भी होगा न्यासी, राजनयिक और प्रतिनिधि। अब देखो वास्तविक रूप में सर्वप्रथम जब विधायक बनता है व्यक्ति, उम्मीदवार चुनाव जीतता है, तो जब पहली बार वो चुनाव जीतता है तो ऐसी स्थिति में न्यासी, राजनयिक और प्रतिनिधि के रूप में जो इनकी भूमिका है, देखिएगा यहां तक आइएगा आप, ये क ख गए, अब ये भूमिका बिल्कुल बराबर है, ये यहां और यहां, मतलब प्रारंभ में विधायक एक न्यासी के रूप में, राजनयिक के रूप में, प्रतिनिधि के रूप में बिल्कुल बराबर भूमिका निभा रहा है। लेकिन अब क्या होगा कि जैसे जैसे समय बढ़ेगा एक विधायक का, वैसे वैसे क्या होगा कि एक न्यासी के रूप में, मतलब जनता के हितों की सुरक्षा के रूप में या जनता के हितों की न्यासता के रूप में या जनता को एक अमानत मानते हुए विधायक की क्या भूमिका है, तो यहाँ जैसे जैसे समय बढ़ेगा विधायक का, जितने ज्यादा समय तक एक विधायक रहेगा एक व्यक्ति, वैसे वैसे क्या होगा, न्यासी के रूप में इसकी भूमिका कम होती चली जाएगी। परंतु एक राजनयिक के रूप में, राजनीतिक नेता के रूप में, वास्तविक रूप में जितना ज्यादा समय होगा विधायक का, जितना ज्यादा समय होगा उसी अनुरूप इसकी भूमिका बहुत ज्यादा बढ़ती चली जाएगी। और एक प्रतिनिधि के रूप में वास्तविक रूप में विधायक की भूमिका जैसे जैसे समय बढ़ेगा वैसे वैसे इसकी भूमिका कम होती चली जाएगी। इसका मतलब यह है कि एक विधायक का जितना ज्यादा समय होगा उसके अनुरूप इसकी न्यासी और प्रतिनिधि के रूप में तो भूमिका कम हो जाएगी और राजनयिक मतलब राजनीतिक नेता के रूप में इसकी भूमिका बढ़ जाएगी। ये विशेषकर विकासशील देशों के ऊपर तो लागू होता ही होता है, परंतु इसका ये निष्कर्ष नहीं निकालना है कि केवल विकासशील देशों में ऐसा होता है, नहीं, विकसित देशों में भी ऐसा होता है। मतलब जनता के हित की बात करना छोड़ देगा, जनता के प्रतिनिधि के रूप में यह वास्तविक रूप में अपनी भूमिका को भूल जाता है। ये भूल जाता है कि मैं जनता का प्रतिनिधि हूँ, मुझे जनता के हित में कार्य करना चाहिए। ये भूल जाता है कि मैं वास्तविक रूप में जनता मेरी अमानत है, उन्होंने मुझे इस रूप में भेजा है कि मेरे हित के लिए या हमारे हित के लिए आप कार्य कीजिएगा। एक मतदाता कहेगा मेरे हित के लिए, मतदाता कहेंगे सारे मिलकर के जो निर्वाचक होते हैं कि हमारे हित के लिए कानून बनाइएगा। तो वास्तविक रूप में विधायक का जैसे जैसे ज्यादा समय होता है वैसे वैसे न्यासी और प्रतिनिधि की भूमिका कम होती है और राजनयिक नेता, नेता, राजनीतिक नेता, पॉलिटिकल लीडर, राजनीतिक नेता के रूप में इसकी भूमिका बढ़ती चली जाती। भूल जाता है वो सब बातें कि मैं एक जनता का प्रतिनिधि हूं, मैं जनता का न्यासी हूं, मैं जनता के हितों की न्यासता कर रहा हूं। ये दोनों बातें भूल जाते हैं और एक राजनयिक या राजनीतिक नेता के रूप में इसकी भूमिका बढ़ जाती है। ये आपके सामने स्पष्ट है, जो कि मैंने स्पष्ट किया है, कै वन, ख वन, ग वन। तो इसका मतलब ये हो गया कि जैसे जैसे एक विधायक का समय बढ़ता है वैसे वैसे विधायक की भूमिका की प्रकृति में भी परिवर्तन हो जाता है। ये हो गया वास्तविक रूप में विधायक की भूमिका। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, अब विधायक की भूमिका के संदर्भ में आपसे किसी भी रूप में प्रश्न पूछा जाए आपका आंसर गलत नहीं होगा, कारण मैंने एक भी बात इसमें छोड़ी नहीं है। तो मेरे प्राणों से प्यारे विद्यार्थियों, मुझे पूरी उम्मीद है, दृढ़ विश्वास है कि आप विधायक की भूमिकाएं समझ गए होंगे। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, मैं आपसे इतना आग्रह अवश्य कर रहा हूं कि आपके जो साथी हैं, अर्थात जो विद्यार्थी हमारे YouTube चैनल से जुड़े हुए हैं, वो वास्तविक रूप में अपने साथियों को अवश्य अवगत कराएं, जिससे कि भाई उनको भी कुछ लाभ मिले और ज़्यादा से ज़्यादा मेरे विद्यार्थियों को लाभ प्राप्त हो। यही तो मेरा उद्देश्य है। क्यों? क्योंकि मेरे विद्यार्थी ही मेरे प्राण हैं, मेरे विद्यार्थी ही मेरे जीवन हैं। मेरे विद्यार्थी जितने योग्य होंगे, जितने विद्वान होंगे, मैं उतना ही जीवंत बनूंगा। Thank you very much, thank you very much.